नोरा फतेही की काली सच्चाई जिसे जान कर आपका भी दिमाग घूमने लगेगा। नोरा फतेही आज कौन है ये हमें बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन नोरा ने बच्चपन में ही तै कर लिया था कि उन्हें क्या करना है। नोरा को डांस से हर कोई जानता है। उनका डांस लोगों को अपना दीवाना बना देता है। ये उनकी डांस के प्रतिदिवानगी ही है कि मुश्किल से मुश्किल स्टेप्स भी वो बहुत ही आसानी से कर लेती है। डांस का शौक नोरा को बचपन से ही था। हमेशा से ही परफॉर्मर बनना चाहती थी। लेकिन उनके माता पिता को यह सब बिलकुल भी पसंद नहीं था। नोरा घर में जब भी डांस करती थी। तो उन्हें डांट पड़ती थी। लिहाजा उन्हें छिप-छिप कर डांस करना पड़ता था. उनकी मा को इस बारे में पता चल जाता था, तो वह उनकी पिटाई कर देती थी. लेकिन डांस के पीछे की दीवान गी नोरा ने कभी भी नहीं छोड़ी. नोरा का परिवार कभी भी नहीं चाहता था कि वह ग्लैमरस इंडस्ट्री में कदम रखें और एक्ट्रेस बने. लेकिन नोरा ने जिद की और केवल पाँच हजार लेकर भारत चली आई. तब उन्हें लगा था कि यहां आते ही उनके लिए इंडस्ट्री के दरवाजे खोल दिये जाएंगे. लेकिन की नोरा फते ही को अपने कैरियर के शुरुआती दौर में रियलिटी शो में भी देखा गया था. नोरा फते ही बिग बॉस सीजन 9 में शामिल हुई थी, जिसके बाद लोगों ने नोटिस करना शुरू कर दिया था. बिग बॉस से पहले नोरा बाहु बली जैसी सुपर हीट फिल्म में काम कर चुकी थी, फिर भी वह पापुलेरिटी के लिए तरस रही थी. एक मौके की तलाश में थी और वो मौका उन्हें मिला भारत फिल्म में नजर आने के बाद सत्यमेव जैते का गर्ण, दिल बार नोरा की किश्मत बदल गई और सब कुछ हासिल कर लिया. जिस मुकाम पर है, उसे मुकाम पर पहुँचने की ख्वाहिश हर कलाकार की होती है. बता दें कि एक जमाने में नोरा ने टेली कॉलर का भी काम किया है. नोरा के शुरुआती दौर की बात करें तो वह टिकट भी बेशती थी. इस बात का खुलासा खुद अभीनेतरी ने अपने एक इंटरव्यू में